आपको स्कूल के लिए देरी हो रही है आपको स्कूल के लिए देरी हो रही है आपको स्कूल के लिए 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 वह रहूल के साथ शादी कर रही थी क्या रही है क्या is she getting marriage with Rahul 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 is she getting marriage with Rah देखिए अभी आपको वीडियो पॉस करना है और इन चारो सेंटेंसों के और देखते हुए इन्हें अंग्रेजियों बनाने की कोशिश करनी है और आपकी कोशिश आपको आपके मोबाइल में रेकॉर्ड करना है आपके रेकॉर्डिंग आपको सुननी है उसमें क्या फाल्ट है क्या दोश है ढूण निकालने फिर से वो दोश आपको दूर करते हुए फिर से कोशिश करने है फिर से रेकॉर्ड करना है फिर उसे चेक करना है इस तरह से 5-6 बार कोशिश करने के बाद जब आप सैटिस्फा हो जाएंगे, कि मैं अच्छी तरह से अंग्रेजी बोल पा रहा हूं, जस तरह से बिना हिच्ची चाती होगी मैं हिंदी बोल सकता हूं उसी तरह से मैं अंग्रेजी बोल पा रहा हूं जब आप satisfies हो जाएंगे तब आपको फिर से ये वीडियो प्ले देखना है और फिर से वीडियो देखना है देखिए मैं एक बार कोशिश करता हूं Are you getting late for school? Yes, I am getting late for school due to school bus Are you getting marriage with Rahul? Yes, she is getting marriage with Rahul इस तरह से आपको आपकी कोशिश जारी रखनी है इसी पन्यपरिष्ट के दिशनी हिस्से में और दो चार सेंटेजेस हैं, उन्हें भी हम अंग्रेजियें बनाते हैं, देखिए, आप साक्षातकार में ब्रमीत होते हैं क्या? आप साक्षाकाद में ब्रमीत होते हैं क्या? Do you get confused in interview? Do you get confused in interview? Yes, I get confused in interview, yes, I get confused in interview, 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 आप बाराव में सफ़ल हुएते हैं क्या? Okay, did you fell into wealth, did you fell into wealth, no, I did not fell into wealth अभी आपको वीडियो प्वास करना है और इन चारों सेंटेंसों के और देखते हुए इन्हें अंग्रेजी में बनाने के कोशिश करने है आपकी कोशिश आपकी मोबाइल में रिकॉर्ड करना है वो रिकॉर्डिंग आपको चेक करना है उसमें स्वधारनाई करने है फिर से क कोशिश करने है जब आप satisfy हो जाएंगे कि मैं अच्छी तरह से अंग्रेजी बोल पा रहा हूं तब फिर से आपको युडियो प्ले करना है और अगला पाड़ देखना है देखिए इस तरह से आपकी कोशिश आपको जारी रखनी है इसी परने पर एस सबी सेंटेंस आप अंग्रेजी में दिये हुए हैं लेकिन आपको अंग्रेजी नहीं पढ़नी है आपको हिंदी की वर देखते हुए आपकी कोशिश जारी रखने हैं आपकी सहेता के लिए हम पर अंगरेज दी हुई है आपको अंगरेज नहीं पढ़ने है आपकी सहेता शिर्फ आपको लेने हैं देखिए आपको अपकी कोशिश जारी रखने है और हमारी जो किताब है श्पीच चालेंज टू स्पीक एंगलिश एचार 148 पन्नों वाली किताब है इसके हर एक पन्ने को हम वीडियो फॉर्म में ट्रांसफर कर रहे हैं इसलिए हमारे वीडियो देखते रहे हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजी आपके जो भी दोस्ता अंगरेजी बोलना सीखना चाते हैं उन्हें भी जानकारी दें कि वो भी हमारे वीडियो देखते रहे हमारे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद थैंक्यो